प्रदेश में शिक्षकों से जुड़े मुद्दों को सरकार की समक्ष उठाने के लिए शिक्षकों ने अलग-अलग एसोसेशन का गठन किया है और ये शिक्षक समय समय पर अपनी मांगों को प्रदेश सरकार की समक्ष भी उठाते रहते हैं ऐसा ही एक संग है हिमाचर प्रदेश स्कूल प्रवक्ता संग शनिवार को हिमाचर प्रदेश स्कूल प्रवक्ता संग जिला शिमला इकाई की राज्य कारेकारेनी की बैठक जिला शिमला में आयुजित की गई इस बैठक की अध्यक्षता राज्य अध्यक्ष केसर ठाकोने की बैठक में शिक्षकों से जुड़े मुद्दों पर चर्चा की गई, वहीं परदेश सरकार से भी मांग की गई कि शिक्षकों से जुड़ी सभी समस्याओं का जल से जल्द हल किया जाए कि प्रिजाब की तरज पर ही इसी डिमांड को लेकर के हम पहले भी सरकार के साथ बात कर चुके हैं और यहां पर चर्चा होगे चर्चा करने के बाद इस बश्याइब पर हम द्वारा सरकार के सब बात करेंगे जिस तरह से बात कीजिए नया वेतनमान लागू हुआ है और जिस तरह आपने कहा कि इनिश्याइल को लेकर आपकी डिमांड है तो इससे पहले भी आप मुख्यमंत्री से मिल चुके हैं क्या आशवाशन मिला और क्या निश्क अभी तक निकला है जी हमने एक जॉइंट फ्रेंट बनाया था जॉइंट फ्रेंट में हम पांच अशुश्याइशन के लोग ते जिसमें में 20 दस्य था और वहाँ पर हम फाइने सेक्टरी जीव सेक्टरी और मुख्यमंत्री के साथ बैटे कर चुके हैं और इस अनिश्याइल स्टार्ट के श में चर्चा की पर अभी तक कोई हमें परिनाम नहीं मिलें जिस तरह से बात की जाए कि केवल आपको आश्वार्शन ही मिले हैं आप भी कह रहे हैं अभी तक कि इसका कोई निश्कर्स नहीं निकला है अभी क्या फिर मुख्यमंत्री से मिलेंगे आने वाले समय में और आने नहीं मिलता है आपकी मांगिन नहीं मानी जाती है अभी अभी इसके पश्चात जैसे ही मारा जो कारकारनी की बैटर खत्म होगी उसके बाद हम जिला के जो माया धर्षय है उनके साथ बैटेंगे और जो भी निरने लिया जाएगा उस पर आपको अभी ब्यूरो चैनल शिम्ला